Hello friends, welcome to my YouTube channel Atharva Complete Education. इस YouTube channel पे मैं Geology का डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन एंड एनालिसिस करूंगा। ये सब टॉपिक्स हमारे Geology का डिफरेंट एग्जाम जैसे कि JAM, NET, GATE, UPSC and public sector unit के जो सब एग्जाम होता है उन सब के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ना सिर्फ Geology, दूसरे एग्जाम के लिए भी आप ये टॉपिक्स को रेफर कर सकते हैं। आप लोग मेरे साथ मेरे टेलीग्राम और फेसबुक अकाउंट के साथ जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम और फेसबुक के लिंक मैं यहाँ पे दे दिया हूँ। तो फिर शुरू करते हैं आज का वीडियो लेक्चर।
तो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Crystallography का लेक्चर 4। इसमें यहाँ हम देखेंगे कि ROTOINVERSION क्या है। तो लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम एवरी वीकेंड में जैसे कि फ्राइडे, सैटरडे और संडे को एक एक लेक्चर कर लेके आएंगे, सो that क्या होगा कि आप लोग को पता भी चल जाएगा कि मेरा लेक्चर कब आने वाला है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट मुझे मैसेज कर रहे हैं और पूछ रहे हैं कि सर नेक्स्ट लेक्चर कब आ रहा है। तो स्टूडेंट, पहले हम देखेंगे कि ROTOINVERSION, ROTOINVERSION क्या है। ROTOINVERSION मतलब रोटेशन प्लस इन्वर्सन। इसका सिंबल क्या है? 1 बार, 2 बार, 3 बार, 4 बार और 6 बार। तो मतलब अगर कहीं पे 2 बार लिखा गया है तो उसका मतलब क्या है कि रोटेशन किया गया है और उसके बाद इन्वर्सन हुआ है। 2 बार मतलब रोटेशन कितना हुआ है, 180 डिग्री हुआ है रोटेशन और इन्वर्सन हुआ है। 3 बार मतलब 120 डिग्री रोटेशन हुआ है और उसके बाद इन्वर्सन हुआ है। 4 बार मतलब 90 डिग्री रोटेशन हुआ है और उसके बाद इन्वर्सन हुआ है। 6 बार मतलब 60 डिग्री रोटेशन हुआ है और उसके बाद इन्वर्सन हुआ है। तो ये वाला फिगर में आप देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, 1 एप्लीकेशन ऑफ 4 बार। 4 बार मतलब यहाँ पे ROTOINVERSION हो रहा है, मतलब रोटेशन हो रहा है और इन्वर्सन हो रहा है, मतलब दोनों चीज साइमल्टेनियसली हो रहा है। कैसे हो रहा है देखिए, यहाँ पे क्या है, सॉलिड डॉट। सॉलिड डॉट का मतलब क्या है, मैं बोला था कि अगर एक फेस स्टेरियोग्राफिक डायग्राम का ऊपर आएगा और प्लेन ऑफ द पेपर का ऊपर आएगा तो उसको हम सॉलिड डॉट में रिप्रेजेंट करते हैं। इसको अगर हम 90 डिग्री रोटेशन कर लेंगे तो क्या होगा, वो फेस नीचे आ जाएगा, मतलब नीचे मतलब किसका नीचे, नीचे मतलब प्लेन ऑफ पेपर का नीचे आ जाएगा, तो उसको हम एम्प्टी सर्कल में रिप्रेजेंट करेंगे। फिर उसको अगर हम 90 डिग्री रोटेशन कर लेंगे तो क्या होगा, वो फिर सॉलिड हो जाएगा। फिर 90 डिग्री रोटेशन करेंगे तो वो फिर एम्प्टी सर्कल हो जाएगा। यहाँ पे देखिए एक सॉलिड है, 90 डिग्री के बाद एक एम्प्टी सर्कल है, फिर सॉलिड सर्कल है, फिर एम्प्टी सर्कल है। यहाँ पे 4 बार दिया गया है, इसीलिए इसका सिंबल इस टाइप का होता है, 4 बार का सिंबल। अगर सिर्फ 4 लिखा गया होता तो उसका सिंबल कैसा होता है, ऐसा, ठीक है। सिंपल 4 का सिंबल ऐसा है, मगर अगर हम फोर बार लिख देते हैं तो उसका सिंबल इस टाइप का होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैं क्या बोल रहा था, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे चार फेसेस है, ये एक फेस है, ये जो फॉर्म है इसका चार फेस है, ये एक फेस है। इसको अगर हम 90 डिग्री रोटेशन कर लेंगे तो ये क्या होगा, ये देखिए रोटेशन कर लेंगे तो ये एक फेस आ जाएगा, ये वाला एक फेस आएगा, ठीक है, ये। तो उसको फिर अगर हम 90 डिग्री रोटेशन कर लेंगे तो वो फेस क्या होगा, फिर ऊपर चला जाएगा। यहाँ देखिए ये वाला एक फेस आ जाएगा। फिर उसको अगर हम 90 डिग्री रोटेशन कर लेंगे तो वो क्या होगा, फिर वो फेस नीचे आ जाएगा। ये देखिए ये वाला जो फेस है ये नीचे आ गया, ये वाला। तो क्या हो रहा है, एवरी 90 डिग्री में वो जो फेस है क्या है, वो ऊपर नीचे हो रहा है। इसीलिए फेस ऊपर नीचे हो रहा है, इसीलिए क्या हो रहा है, ये सॉलिड पॉइंट भी नीचे जा रहा है तो एम्प्टी हो रहा है, फिर ऊपर आ रहा है सॉलिड हो रहा है, फिर नीचे जा रहा है, ये एम्प्टी हो रहा है। वही सब चीज मैं यहाँ पे लिखा हूँ जो फिगर में आप लोग को अभी समझाया। We apply a four bar axis to a solid point above the page and to produce an open point below the page. अगर बिलो द पेज होगा पॉइंट तो उसको एम्प्टी सर्कल में रिप्रेजेंट किया जाता है, और अगर वो पॉइंट और वो पॉइंट और वो फेस अगर वो प्लेन ऑफ पेपर का ऊपर आएगा तो उसको हम सॉलिड पॉइंट में रिप्रेजेंट करते हैं। In figure B a four bar axis relates four points in total. मतलब ए फोर बार एक्सिस क्या रिप्रेजेंट करता है, टोटल फोर पॉइंट रिप्रेजेंट करता है। उसमें से दो सॉलिड होगा और दो एम्प्टी सर्कल होगा। इन फिगर सी क्या था, ए क्रिस्टल विथ symmetry. मतलब यहाँ पे मैं एक फॉर्म में आपको दिखाया था अभी, जो कि क्या दिखा रहा था, symmetry दिखा रहा था, और उसमें इन्वर्सन हो रहा था एवरी 90 डिग्री में। एवरी 90 डिग्री में क्या हो रहा था, वो फेस नीचे आ रहा था और फिर जब 90 डिग्री रोटेशन करते थे तो वो वाला फेस फिर ऊपर चला जाता था। तो यहाँ पे हम देखेंगे वन बार, वन बार का हम आई में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए सपोज ये सिंपल फॉर्म में देखिए, फिर हम इसको Stereo Diagrams देखेंगे। ये फॉर्म में सपोज मैं यहाँ पे एक पॉइंट लिया तो क्या हो रहा है, अगर हम इसको 360 डिग्री रोटेशन कर लेंगे और इसका इन्वर्सन लेंगे, यहाँ पे इन्वर्सन क्यों, क्योंकि यहाँ पे वन बार लिखा गया है। अगर ओनली आई और अगर ओनली वन लिखा गया होता तो हम इन्वर्सन नहीं करते, मगर यहाँ पे वन बार लिखा गया है तो इसको क्या करेंगे, इन्वर्सन कर लेंगे। तो इसका ये जो पॉइंट है ये यहाँ पे आएगा इन्वर्सन करने के बाद। तो यहाँ पे देखिए ये जो पॉइंट है और ये जो फेस के ऊपर जो पॉइंट है ये क्या है, म-, हमारा जो प्लेन ऑफ पेपर है उसका ऊपर आ रहा है और Stereo Diagrams का ऊपर आ रहा है, तो उसको हम सॉलिड पॉइंट में रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मगर इन्वर्सन करने के बाद वो क्या हो रहा है, ठीक 180 डिग्री अंतर में और 180 डिग्री डिफरेंस में, मगर ये मतलब क्या है, ये और इसका एंगल डिफरेंस कितना है 180 डिग्री, मगर ये क्या हो रहा है, ठीक उसका इन्वर्सन में आ रहा है, इन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। तो जो पहले वाले लेक्चर में हम क्या कर रहे थे, जब हम उसको इन्वर्ट कर रहे थे तो वो कैसा दिख रहा था, बी इस टाइप का हो जा रहा था, नहीं बी ऐसा था, अगर इन्वर्ट करने के बाद वो इस टाइप का हो जा रहा था। इसके बाद हम देखेंगे टू बार। टू बार को हम एम के सिंबल में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, एम मतलब सिर्फ मिरर प्लेन, मतलब क्या है टू बार। यहाँ पे देखिए फॉर्म, इसके बाद हम Stereo Diagrams देखेंगे। अगर एक फेस देखे ऊपर है और एक फेस नीचे है, अगर मैं यहाँ पे एक मिरर रख लूंगा तो क्या होगा, इसका ठीक एक मिरर इमेज नीचे आएगा, मतलब यहाँ पे अगर मैं एक पॉइंट लूंगा तो इसका एक इमेज नीचे आएगा, मतलब ये सॉलिड होगा और ये फेस के लिए मैं एम्प्टी सर्कल रिप्रेजेंट करूंगा। तो यहाँ पे एक पॉइंट ऊपर है तो इसके लिए सॉलिड होगा और एक फेस नीचे आ रहा है मिरर प्लेन का, तो इसके लिए हम एक एम्प्टी सर्कल दे रहे हैं। तो इसके लिए यहाँ पे एक बुल साइज जनरेट हो रहा है। उसके बाद हम देखेंगे थ्री बार। थ्री बार का सिंबल इस टाइप का होता है, इसको मैं थोड़ा बड़ा करके दिखा रहा हूँ, इस टाइप का होता है। ये है थ्री बार। थ्री बार मतलब क्या है, वन ट्वेंटी डिग्री का इंटरवल में क्या हो रहा है, यहाँ पे सॉलिड डॉट रिपीट हो रहा है और उसी तरह से क्या हो रहा है, 120 डिग्री इंटरवल में एम्प्टी सर्कल रिपीट हो रहा है। मतलब यहाँ पे देखिए तीन फेस ऊपर है तो उसके लिए हम सॉलिड पॉइंट दे रहे हैं और तीन फेस नीचे है यहाँ पे, तो इसके लिए हम क्या कर रहे हैं, एम्प्टी सर्कल रिप्रेजेंट कर रहे हैं। उसके बाद हम देखते हैं फोर बार। फोर बार में क्या हो रहा है, या ये मैं पहले ही आपको बता चुका हूं कि एवरी 90 डिग्री इंटरवल में ये जो फेस है ऊपर नीचे हो रहा है। ऊपर के लिए हम सॉलिड डॉट दे रहे हैं, नीचे के लिए हम एम्प्टी सर्कल दे रहे हैं। फिर यहाँ पे क्या आ रहा है, सिक्स बार। सिक्स बार को हम थ्री बाई एम के सिंबल में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सिक्स बार का जो सिंबल है उसका, उसको हम इस टाइप, इस टाइप का सिंबल में रिप्रेजेंट करते हैं सिक्स बार को। यहाँ पे क्या हो रहा है देखिए, तीन फेस ऊपर आ रहा है, उसके लिए हम तीन सॉलिड डॉट ऊपर दे रहे हैं। ठीक उसके नीचे क्या हो रहा है, तीन फेस रिपीट हो रहा है, मतलब इसका मिरर इमेज नीचे आ रहा है। अगर यहाँ पे मैं एक मिरर रख दूंगा तो तीनों फेस का मिरर इमेज नीचे आ रहा है, मतलब यहाँ पे एक सॉलिड और उसके नीचे एक एम्प्टी सर्कल आ रहा है। उसके लिए क्या हो रहा है, यहाँ पे एक बुल्स है, यहाँ पे एक बुल्स है और यहाँ पे एक बुल्स है। 120 डिग्री इंटरवल में रिपीट हो रहा है। यहाँ पे देखिए क्या लिखा गया है, a two bar axis is equivalent to M. मैं आपको अभी बताया a three bar axis is equivalent to three fold axis and an inversion centre applied separately. मतलब थ्री बार एक्सिस का मतलब क्या है कि एवरी 120 डिग्री इंटरवल में फेस क्या रिपीट होगा और वहाँ पे इन्वर्सन होगा। A six bar is equivalent to three by M. अभी मैं आपको बताया सिक्स बार में क्या हो रहा है, तीन फेस आ रहा है और ठीक उसके नीचे तीन फेस रिपीट हो रहा है। इसके लिए क्या हो रहा है, तीन बुल साइज जनरेट हो रहा है। यहाँ पे देखिए ये है फिगर ए, फिगर बी और फिगर सी। फिगर ए में क्या हो रहा है, सिर्फ फोर फोल्ड एक्सिस है। तो फोर फोल्ड एक्सिस को क्या सिंबल में रिप्रेजेंट किया जाता है, यहाँ पे देखिए ये एम्प्टी सर एम्प्टी स्क्वायर है। यहाँ पे क्या आ रहा है, ये देखिए फॉर्म एवरी 90 डिग्री में ये फेस रिपीट हो रहा है और अगर मैं यहाँ पे मेरा प्लेन ऑफ पेपर लूँगा तो इसके ऊपर आ रहा है और मतलब Stereo Diagrams के ऊपर आ रहा है ये चारों फेस, तो उसके लिए क्या हो रहा है, यहाँ पे एवरी 90 डिग्री में सॉलिड पॉइंट रिपीट हो रहा है। यहाँ पे देखिए फोर ROTOINVERSION, फोर बार दिया गया है, फोर बार का मतलब फोर ROTOINVERSION होता है, उसका सिंबल इस टाइप का होता है। यहाँ पे क्या हो रहा है, एवरी 90 डिग्री इंटरवल में ये जो फेस है नीचे आ रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ऊपर के लिए सॉलिड पॉइंट, नीचे के लिए एम्प्टी सर्कल रिप्रेजेंट किया जाता है। यहाँ पे देखिए four by M, four by M का मतलब क्या है, मतलब यहाँ पे क्या है, एक मिरर प्लेन है, मिरर प्लेन के ऊपर चार फेस है, नीचे चार फेस है, इसके इसीलिए यहाँ पे बाय एम सिंबल दिया गया है। ऊपर के लिए चार सॉलिड पॉइंट आ रहा है और नीचे के लिए चार एम्प्टी सर्कल आ रहा है, तो इसीलिए क्या हो रहा है, यहाँ पे चार बुल साइड रिपीट हो रहा है एवरी 90 डिग्री इंटरवल में। यहाँ पे भी देखिए एवरी 90 डिग्री में क्या हो रहा है, फेस रिपीट हो रहा है ऊपर और नीचे, उसके लिए यहाँ पे चार बुल साइड 90 डिग्री इंटरवल में रिपीट हो रहा है। By convention, crystallographers use the 13 operators to describe symmetry in any crystal. मतलब क्रिस्टलोग्राफर क्या कहे हैं, यहाँ पे देख, यहाँ पे 13 फॉर्म्स है, यहाँ पे 13 ये जो ऑपरेटर बोलते हैं, ये सबको 13 क्रिस्टल ऑपरेटर बोलते हैं। और ये क्या किया गया है, symmetry को, एनी symmetry को रिप्रेजेंट कर, किया जाता है, ये जो सब है symmetry ऑपरेटर के द्वारा। जो पहले वाला कॉलम है उसको बोलते हैं स्टैंडर्ड symmetry ऑपरेशन। यहाँ पे है I M one two three four six, three bar four bar six bar two by M four by M six by M. और इक्विवेलेंट ROTOINVERSION, वो वन बार को हम बोल, बोल सकते हैं आई, एम को मैं बोला था कि टू बार बोल सकते हैं और वन बाई एम भी बोल सकते हैं। क्यों वन बाई एम बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, वन इसीलिए दिया गया है क्योंकि 360 रोटेशन करने के बाद वो जो फेस है एक ही बार रिपीट हो रहा है और एक बीच में मिरर प्लेन अगर रखेंगे तो उस, उसका वो जो फेस होगा उसके नीचे फिर से वो वाला फेस प्लेन का नीचे आएगा, इसीलिए हम उसको वन बाई एम बोलते हैं। मैं थोड़ा आपको समझा रहा हूँ, देखिए ये फिगर देखिए, यहाँ पे देखिए टू बार लिखा गया है, उसको एम बोला जाता है, और कहीं कहीं कुछ कुछ बुक में यहाँ पे इसको वन बाई एम भी बोलते हैं, मतलब इसको वन बाई एम भी बोलते हैं। क्यों वन बाई एम? क्योंकि यहाँ पे अगर हम 360 डिग्री रोटेशन करेंगे तो ये फेस और ये पॉइंट एक बार आएगा, मतलब ये जो एक्सिस है ये है टू बार एक्सिस, इस ये वाला फेस को अगर हम 360 डिग्री रोटेशन करेंगे तो ये फेस एक ही बार रिपीट होगा और इसका मिरर इमेज एक नीचे आ रहा है, तो उसके लिए हम एम्प्टी सर्कल दे रहे हैं, यहाँ पे एम्प्टी सर्कल दे रहे हैं और इसके ऊपर वाला फेस के लिए सॉलिड दे रहे हैं। यहाँ पे एक बुल साइज जनरेट हो रहा है, तो इसके लिए हम इसको वन बाई एम भी बोल सकते हैं, एम भी बोल सकते हैं और टू बार भी बोल सकते हैं। और मैं आपको अभी बताया कि सिक्स बार को हम थ्री बाई एम भी बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि तीन फेस क्रिस्टल हमारा जो स्टेरियोग्राफिक डायग्राम का ऊपर आ रहा है 120 डिग्री इंटरवल में, और उसका सिमिलर एक मिरर इमेज हमारा प्लेन ऑफ पेपर और स्टेरियोग्राफिक डायग्राम का नीचे आ रहा है और 120 डिग्री इंटरवल में हमारा बुल साइज रिपीट हो रहा है। तो मतलब क्या हो रहा है, तीन जो फेस ऊपर है बीच में एक मिरर प्लेन आ रहा है और नीचे हमारा क्या हो रहा है, तीन फेस रिपीट हो रहा है। तो उसके लिए हम उसको थ्री बाई एम भी बोल सकते हैं। मतलब ये जो आप देखिए ये वाला जो फेस है ये जो है, देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, जो सिक्स बार है यहाँ पे तीन फेस ऊपर आ रहा है, बीच में हमारा अगर मिरर प्लेन रख लेंगे तो नीचे क्या हो रहा है, नीचे भी तीन फेस रिपीट हो रहा है। तीन फेस यहाँ पे देखिए ऊपर आ रहा है, तीन फेस नीचे आ रहा है और एवरी 120 डिग्री इंटरवल में आ रहा है। तो उसके लिए हम सिक्स बार को थ्री बाई एम भी बोल सकते हैं। अभी हम देखते हैं हमारा question section. Question number one, six bar is equivalent to A two by M, B three by M, C four by M, D six by M. Question number two, M is equivalent to two bar, three bar, one bar और none of the above. Three, write the symmetry operation of this diagram, four bar, four by M, four and none of the above. तो ये जो तीनों क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिए, तो मुझे पता चल जाएगा कि आप ये जो लेक्चर है अच्छे तरह से सुने हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक बटन के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा, और अगर आप चाहते हैं कि मेरा वीडियो लेक्चर का नोटिफिकेशन आपके पास आए तो आप एक काम कीजिए, वहाँ पे मेरे चैनल के बगल में एक सब्सक्राइब का बटन होगा, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और सब्सक्राइब के नीचे एक बेल आइकन होगा, बेल आइकन के ऊपर भी आप क्लिक कीजिए, सो that अगर मैं किसी भी वीडियो लेक्चर लाऊं तो तुरंत ही उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगा। और कौन सा टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो लेक्चर बनाऊं आप मुझे वहां पे नीचे सजेशन भी कर सकते हैं, तो मैं कोशिश करूंगा उस टॉप, उस सब टॉपिक के ऊपर मैं फ्यूचर में वीडियो लेक्चर बनाऊंगा। तो नेक्स्ट क्लास में हम Crystallography का नया लेक्चर लेके आएंगे। तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ।